कैंट पुलिस ने लाइसेंसे डिवॉल्वर से फायर करने वाले एक अभ्युक को गरिफतार किया है जिसके संबन्द में इसपी सिटी कृष्ण कुमार विश्णोई ने बताया कि मुक्वीर की सूशना पर एक अभ्युक को रोडवेज बस स्टैंड से ग्रिफतार किया गया है जिसकी पहचान अंस सिंग पुत्र राम बाबु सिंग निवासी ग्राम कुलवरिया भाया थाना भलुवनी जनपद्द इवरिया के रूप में हुई है जिसके पास से एक अदद लाइसेंसे रिवालवर 24 जिंदा कार्टूस एक टैबलेट बरामत किया गया है इसमें सिटी ने बताया कि पूस्ताश करने पर अभ्युक ने बताया कि 31 मई को समय करीब 11 बज़े सिटी मॉल के बगल में 10 पार्क स् लहे को निकाल कर जमीन पर पांच फायर किया और धौस जमाने का प्रियास किया गया इस सूशना पर पुलिस टीम दोरा घेरबंदी करके रोडवेज बस स्टैंड के पास से अंस सिंग पुतर राम बाबु सिंग निवास्री ग्राम कुलवरिया भया थाना भलुणी जिनप की करण की रिपोर्ट प्रेशित की जा रही है पूस्ताश पर इसने बताये कि मैं आर्मी में चालक पद पर 5 साल नौकरी किया हूं लेकिन मेडिकल अनफिट होने की कारण नौकरी से निकाल दिया गया उन्होंने बताये कि अभयोक्त के उबर मुकद्म पंजुकृत कर जील कि अ लग्या जो कि अ आ लग्यास्ट साथ । यृब अ हुआ यृष्या लग्या लग cotton के दे लग्यास्ट फिर YOUR Namira खारि इसको प्रेशनोड को भूद स्कीवार से तंग है इसके आगे तरहे बना उहाग है भूंसरा म से लेगे ब्रऴ में पीसी दिआ को वहां गताया गिबग थे राहां तो इनों ने कम रूख देगार को जनपद गोरकपुर में आप राजियों पर अंकुस लगाने के लिए SSP महधय की निर्देशन में करी कारवाई की जा रही है कल रात को सुचना मिली कि एक फोजी ने अपनी लाइसेंसी रिवालवर से पांच राउंड फायर किये हैं सुचना मिलने पर सहर शेक्तर के सभी थानों को फटा फट कारवाई करने के निर्देश दिया जिसके अंदर एक व्यक्ति अंसीन यह निवासी है बलूनी देवरिया का इसको गिरफतार किया गया बाद में मुखतना पंजिगरत किया गया है इसके पास से लाइसेंसी रिवोल्वर 32 बोर 24 अदर कार्तूस भी बरामत किये गये हैं इसने इसने यह सराब कि नसे में दुत था, इसका मेडिकल परिक्षन भी करा या जिसके इवाstar privilege कि आपस में तेन पारक स्टीट वोटल के बाहर का सुनी हुई थी। उसके बाद में इसने गुस्अ में आके फायर किया थी।